हेलो एवरीवन नमस्कार में मनीशा स्वागत है आपका अपने चैनल MLT Education Point पर केसे हैं सभी उमीद है कि आप सभी स्वस्तोंगे तो आज हम फिर मिले हैं एक नए टॉपिक में नए वीडियो में नए लेक्चर के साथ देखे हम कुछ भी खाते हैं कुछ में पीते हैं तो हमार हमारे ल эфф करती है कि ज़ुआ की, चीज और वेसट निकलता है उसको यह जो स्वाइब करती है उसी परिकार किसी पर दीज में हर जगे कुछ नुच वैस्ट निकलता पापने वासुच निकलता है। याने की ऑ हर thats the bio medical की बीकल मेडिकल विस्ट बनाया गया का कंको से कौन कौन सा वेस्ट सब्सक् docs बने वाले वेस्ट करते हैं अच्री के लाभी ऐस्ञ में हमारी अब कल देंद pioneering के लिए को लाइक करना दिए की बायो मेडिकल वैस्त क्या है सबसे पहले इसके बारे में समझते हैं Hep एठीकल भायोशन वैस्त जिससे हम अतकुन बीम बूम बी बीच्ट करें करें लिए व यानि यह मतलब क्या है क्लिने तो सबी के समय कुछ वेस्ट हो हमारे ली निकलता है और उसी वेस्ट को हम केते हैं बारे में टिकल वेस्ट अब वह वेस्ट जो होता है वह solid भी हो सकता है liquid भी हो सकता है उसके साथ container भी हो सकते हैं और any intermediate product हो सकते हैं which is generated during the diagnosis यानि की diagnosis के समय, treatment के समय and immunizations of humans and animals के समय कुछ भी वेस्ट अगर निकलता है तो उसी को हम biomedical वेस्ट कहते हैं अब देखो biomedical waste यह management क्यों बनाया गया, इसका aim क्या है, इसका goal क्या है देखो हम देखते हैं कि biomedical waste में बहुत सारी इस तरीके की चीज़े निकलती है जो कि infected है infected चीज़े हैं अब hospital में patient आता है उसका treatment करवाने के लिए उसका infection control करवाने के लिए लेकिन यह जो waste निकलता है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है, वेस्ट को अगर आप ऐसे dispose कर दोगे तो क्या होगा, infections और भी ज़्यादा फेलेगा हम चाहते हैं कि infection control हो, hospital में treatment कराया जाता है तक infection control हो और उल्टा यहाँ पर infection फेल सकता है इन वेस्ट से, क्योंकि यह वेस्ट जो होते हैं वो बहुत ही कतरनाक होते हैं, कुछ chemicals होते हैं, कुछ cotton होते हैं, कुछ bacteria या virus infected materials होते हैं तो इनका यह management करना बहुत ही ज़ादा ज़रूरी था, तो इसका main goal यही है, कि infection को control किया जाए, pollutions को कम किया जाए clear है, अब देखो, आपको यहाँ पर दिखाए दे रहा है, कुछ procedures करते समय, यहाँ पर surgical procedures करते समय, कुछ इस तरीके का waste निकलता है, उस इस waste को पहुचाए जाता है, इसके treatment के लिए, जिसे कि यहाँ पर यह अंकल लेकर जा रहे हैं अब देखे, यह जो आपका waste निकलता है, hospital से जो भी waste निकलता है, जो medical waste निकलता है, यह different different types का होता है, जिसे हम कहते हैं, BMW के अंदर लेते हैं, यानि कि biomedical waste इस waste में आपके कुछ chemical waste भी निकलेंगे, chemical waste में जिसे की gases, metallic, liquid, liquid, chemical waste निकलेगा, कुछ solid chemical waste निकल रहा है, कुछ gases निकल रहे हैं, तो यह भी आपके biomedical waste के इंदर आता है कुछ infectious waste, infectious waste मतलब कि जो parasites, bacteria से या फिर virus से contains, जो materials है, जो waste निकल रहे हैं, जो की infection फेला सकते हैं, बिमारी कोस कर सकते हैं, उनको हम कहते हैं, infection waste तो वो cotton भी हो सकता है, किसी person का blood लगा हो, उस cotton पे अगर उसको HIV हो, तो वहाँ पर उसको infectious waste कहेंगे, कोई भी dressing हो गई, या फिर कोई भी clearing materials हो गया, तो वो आता है आपकी infectious waste के अंदर, उसी प्रकार होता है pathological waste, pathological waste में आपका जैसे की blood हो गया, आपका biopsy सेंपल हो गया, या आएंगे आपके pathological waste के अंदर, और radiation waste, radiation waste मतलब की x-ray department है, आपका उस x-ray department में जो भी waste निकल रहा है, radio therapy materials हो गया, x-ray and other radiological testing करते समय, वो भी आपका biomedical waste के अंदर आता है, pharmacological waste, pharmacological waste मतलब की expired drugs हो गई, कोई भी chemicals हो गया, या फिर research waste हो गया, research करते समय, medicine बिनाते समय, जो भी waste निकला, वो आजाई है आपके pharmacological waste के अंदर, उसके बाद अगला आता है आपका sharps, sharps मतलब की needle यानिकी नुकीली चीजे, नुकीली चीजे जिसे आपको cut लग सकता है, कि इसी person को कर, hepatitis है, और उसकी needle आपको चुप गई, तो वहाँ पर क्या हो सकता है, आपको भी infection हो सकता है, तो यह जो needle है, जो glass bottles है, जो sets ही वो आते ही, आपके sharps के अंदर, और यही सारी चीजे आपके कहलाती है, biomedical waste, अब इस waste का management करना बहुत जरूरी है, इनको टिकानी लग बहुत जरूरी है, तो देखें, यहाँ पर जो है, यह जो step सलती है, इसकी कुछ biomedical waste की इनको ऐसे ही कहीं पर भी इदर उदर फिलाया नहीं जलता है, इनकी steps सलती है, यह steps आपको याद करना बहुत जरूरी है, कि सबसे पहले इनका क्या होता है, जो भी waste generate हुआ है, हो सबसे of waste generated, इनका सबसे पहला stage जो आता है, वो आता है, segregation, क्या आता है, segregation of hospital waste, segregation का मतलब होता है, कि अलग-अलग कर देना, अलग-अलग मतलब कि हम देखते हैं कि hospital में जाते हैं, तो अलग-अलग type के dust bean use किये जाते हैं, यानि कि उससे हम क्या करते हैं, कि segregation मतलब कि जो plastic वाली हैं, तो उनको अलग कर देते हैं, और जो infected materials है, उनको अलग कर देते हैं, और वही हमारी सबसे पहली और important processes आती है, तो यहां पर आप star लगा लेजेए, यह बहुत important है, segregation of hospital waste, दूसरा आता है, कि जो भी waste निकला है, किसी एक department से वेस्ट निकला है, तो उस एक department का वेस्ट हम अब उसके बाग में, पूरा जो hospital में, जतने भी department से, उन सभी का वेस्ट एक जगए इखटा किया जाता है, storage of waste, उसको हम कहेंगे, storage of waste, यानि कि सभी department का वेस्ट, एक place decide किया जाता है, कि यहां पर हमें सारा वेस्ट जो है, वो लाकर इखटा करना है, फिर चलते हैं, अगल treatment का मतलब यह नहीं कि पैसंट का इलाज होगा, वहां पर इलाज होगा, लेकिन वेस्ट का इलाज होगा, कि treatment क्या करना है, मतलब कि segregation हम इसलिए करते हैं, ताकि उसका treatment सही साथ हो सके, मतलब कि कुछ चीजे जिनकी recycle होती है, कुछ चीजे जिनको reuse किया जा सकता है, disinfection करके, steril करके, तो उन चीजों को आप यूज कर सकते हो, कास की वस्तों को अलग रखोगे, तो उसका treatment अलग होगा, जो आपके कटे हुए, अंग जो है, जो भी टीशू निकले है, वाइप सेंपल्स जो है, उन सभी को अलग जगे रखा जाएगा, मतलब कि उनको आप गड़ा कोद क सकते हैं, जो कि खुद से हो सकते हैं, तो उनका treatment अलग तरीके से होगा, इसलिए हम segregation करते हैं, इसलिए आपके ये वाली स्टेप्स जो है, वो सबसे important आती है, segregation के बारे में भी मैं आपको आगे समझाओंगी, थोड़ा सा patient बना के रखें, बहुत अच्छे से बहुत आसान तरीके से हम समझने वाले हैं, बायो मेडिकल वेस्ट को बहुत important point है, मतलब कि hospital में चाहे paramedical staff हो, चाहे nursing staff हो, चाहे doctors हो, या फिर hospital में काम कर रहे हैं, कोई भी workers हो, सभी को बायो मेडिकल वेस्ट के बारे में पता होना चाहिए, ताकि infection जो है, वो जादा से जादा हम control कर सक infection ना फैले, अब देखो, segregation of hospital west, मैंने अब बताया, segregation जो कि एक बहुत important steps है, segregation का मतलब होता है, कि उसको separate करना, यानि कि separation of different category of west, waste को हम अलग-अलग categories में divide कर देते हैं, तो इसी प्रकार से हमारे hospital में जो है, वो कुछ इस तरीके के dustbin यूज़ के जाते हैं, अलग-अलग color के तो mainly हम 5 color के dustbin यूज़ करते हैं, yellow, red, blue, white and black, ठीक है, तो ये इन में हमारा west जाता है, जिसमें से कुछ west जैसे की कांच वाला है, तो वो किसी एक dustbin में जाएगा, जो नुकीली चीज़े हैं, वो किसी एक dustbin में जाएगा, उसी को हम कह देते हैं segregation, अब जानते हैं कि कौन से dustbin में हमारा कौन सा west जाएगा, जो कि है सबसे ही important, उसी के बारे में समझते हैं कि west जो हमारा है, सबसे पहले बात करते हैं हम, देखिए यहाँ पर जरा ध्यान से समझेएगा हर एक चीज़ को, बहुत important है, सबसे पहले आपको उपर आएगा color code, जो भी हमने आपको color बताए dustbin के वो, दूसरा आएगा आपका waste, यानि कि कौन-कौन सा waste कौन से dustbin में जाएगा, और तीसरा कि इस waste का treatment क्या होगा, बहुत important बात यहाँ पर बताए जा रही है, कि देखो yellow dustbin अगर आपका है, तो yellow के अंदर कौन सी चीज़ जाएगे, सबसे पहली है human and animal anatomical waste, यानि कि को हो गया, organs हो गया, body का parts हो गया, तो वो आपके yellow dustbin के अंदर जाएगे, अगर कोई cotton हो गया, cotton west हो गया, तो भी आपका जाएगा yellow के अंदर, कास्क काहें तो मास्क भी आपका जाएगा यलोग अंद्रूस्ट में अथा सो हुँ है implement नेऊं में यह यह जाते हैं अगर रख किन्टेंव मर्य नहीं और भूर्ग कंदेंगा अगर उसके इंद्र नहीं है वह काली है तो फिर वहां दूसरे ड़स्ट इन में डालते़ इसके अंदर बागता हुँ जैसे कि सीसे फो गया युरीन हो गया स्पूतं हो गया यह सब आपके बॉर्ड ये लों डिस्ट बीन के अंदर और जो भी आपका मतलब जो एक्सपाइड ऐसे वहां भी आपका जो जो करने जाएगा जो माइक्रोपाइलोमी जी में जो कल्चर निकलते हैं शींडेंगे यह दूंदर जाएंगे गोकि इसकésus रूबजता है तो यह होता है कुछ चीज़ें जिनका डी बाइयर होता है iSत दूर्प टेस्ट की Kennedy होते हैं उनको डाल जाते हैं तो उनका होगा कुछ चीजों का इसमें केमिकल ट्रीटमेंट का मतलब होता है कि उसमें 5% हाइपो क्लोराइट सब्सक्राइब करने के लिए हम यह केमिकल करते हैं उसके बार उसको अगली आपका यानि कि अगला डस्ट बीन आता है आपका रेड कलर के अंदर को उसी चीजे आती है तो रेड के अंदर जाएंगे आपके इंफेक्टिंट प्लास्टिक आइटम में निकल रहें वह प्लास्टिक आइटम सापके जाएंगे रेड डस्ट्र Hazard कैंदर अदर शॏसने ऊनका रिसाइकל करने यूस्षों की अग्या है तो दूसरी कहते हैं सिरिश्य विदाउट टीन यहान हां तर दिया मैं डबंध नि नीडिल के साथ में सीरिंज अगर है तो कुन से में डालना है वह आगे बताऊंगी अगर विदाउट नीडिल है तो रेडिक अंदर जाएगा आईवी सेट हो गया डाइलीसी स्कीट हो गई आईवी बॉटल्स हो गई यूरीन बैक्स हो गई ग्लाउस हो गई यह सारी चीज़ पर specific time पर steam किया जाता है यानि कि सीधा सीधा अगर बात करें तो sterilization के लिए यूज किया जाता है microwave ने तो microwave भी moisture याली कि sterilization किया जाता है disinfectic किया जाता है जो भी वैस्ट है उनमें pathogen से उसको free किया जाता है chemical treatment chemical treatment अभी मैं बता चुकी हूं इसमें कुछ चीज़े का chemical treatment भी किया जाता है I hope आपको समझ में आया होगा कि red dust bean के अंदर कोन को से चीज़े जाती है blue dust bean अगर आपका है तो blue के अंदर आपकी blue मत्तबाफ बंद करकर कैदो कि glass wise जो भी आपकी कांच की चीज़े है कांच की चीज़े सारी आपके blue dust bean के अंदर जाएगी glass जाहे ब्रोकन ग्लास हो चाहे वह अच्छी glass हो कैसी भी ग्लास हो एंपूस निकलते हैं चोटे-चोटे-चोटे से कांच के जो आपके blue dust bean के अंदर डालते हैं lab में जो slides निकलती है जो कांच की glass lights होती है वह भी आपके अंदर इसके अंदर जाएगी जो भी metallic implant होता है medically compelling यानि की metal का बना हुआ जो भी होता है वह भी आपका blue dust bean के अंदर जाएगा ऐसा नहीं की metal का बना हुआ है तो बड़ी-बड़ी चीज़ेस के अंदर डाल रहे हैं तो वह चीज़े अलग रहती है इसका क्या होता है treatment इसका भी auto-cleving होता है microwave उता है वो श्रेडिंग होता है श्रेडिंग का मजलब देखें श्रेडिंग का बड़ी चीज़ है जिसे की glassware बीकर हो गई तो इनको क्या करता है उसको तोड़ा जाता है छोटे-छोटे टुकडों में तोड़ों दिया जाता है उसके बाद उसकी जो आगी की प्रोसेजर सुच्योस निडल आ गई आपके देखो अब आती है यहां पर बात इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको भी बताई कि जो हम सीरिंग डाल रहे हैं जो हम सीरिंग डाल रहे हैं अगर वो फिक्स निडिल उसके साथ में है तो जाएगा आपके वाइट के अंदर क्योंकि इसके स अब यहां पर उसके ओड़ेविंग होगी कुछ चीजों का कैमिकल ट्रिटमेंट होगा और कुछ उरेडिंग होगी तो यह उनका ट्रेटमेंट होता है ब्लेक डस्ट वीन, लास्ट हमारा बश्टा है कि ब्लेक डस्ट वीन के अंदर कौन सी चीज़े जाएगी तो ब्लेक लगे ऑस्पिटल में कुछ खाया छिलके विलके जो भी निकले वो ब्लेक में डालेंगे टीशू पैपर जो निकला टीशू पैपर को भी आप वेस्ट में डालेंगे और ऑफिस के जो भी पैपर निकलते हैं तो फिर हम डायरेक्ट उसको ब्लेक के अंदर डाल देते हैं इनक अगले वीडियो में बने रही हमारे साथ